बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को जो सबसे ज़्यादा पसंद होते हैं वो हैं rajmachawal. Hello friends, welcome back to my channel BeVegwithGeet. आज हम बनाने वाले हैं rajma masala. और rajma मैं आज बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाऊंगी। इसमें मैं एक SECRET MASALA भी डालूंगी, उसके लिए आप पूरी वीडियो को देखिए। rajma बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में। सबसे पहले हम एक कप rajma लेंगे, उसे हम सात से आठ घंटे के लिए भिगो देंगे और उसे बहुत ही अच्छे से तीन से चार पानी में इसे हम वॉश करेंगे। और फिर हम एक कुकर लेंगे, उसमें ये सारे rajma डाल देंगे और उसमें तीन कप पानी भी डाल देंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और इसमें हम अभी कुछ नहीं डालेंगे। और कुकर को बंद करके हम इसकी चार से पाँच विसल तक इसे पकने देंगे। इसकी स्टीम अभी कुकर में ही रहने देंगे, तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। मैंने लिए हैं दो प्याज, पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर, पाँच से छः कलियाँ लहसुन की यानी कि गार्लिक, छोटा सा टुकड़ा अदरक का और चार हरी मिर्च। सबसे पहले हम प्याज को एकदम बारीक काट लेंगे। मैं चॉपर से काट रही हूँ, चाहे तो आप हाथ से भी काट सकते हैं। इस चॉपर से बहुत ही अच्छे से फाइनली प्याज कट जाते हैं। ये देखिए प्याज कितना अच्छे से कट गया है। इसे मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। चाहे तो आप प्याज को कद्दूकस भी कर सकते हैं। फिर मैं इसी चॉपर में डालूँगी लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इसे मैं ग्राइंड नहीं करूँगी, चॉपर से चॉप ही करूँगी। ये देखिए कितने अच्छे से चॉप हो गए हैं। और टमाटर को हम ग्राइंड कर लेंगे। टमाटर अच्छे लाल ही लेने हैं, तभी rajma का कलर अच्छा बनेगा। कुकर की स्टीम भी निकल गई है। इसे हम खोल के देखते हैं rajma हमारे पके हैं कि नहीं। ये देखिए rajma अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अगर आपको लगता है कि rajma कच्चे हैं तो आप एक या दो सीटी कुकर में और इसकी लगवा सकते हैं। अब हम लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे एक से दो चम्मच देसी घी, आधा चम्मच जीरा, दो तेज पत्ते और दो साबुत लाल मिर्च, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का और एक बड़ी इलायची हम इसमें डाल देंगे। इसे थोड़ा सा भूनेंगे, फ्लेम हम बिल्कुल स्लो रखेंगे, नहीं तो ये मसाले जल जाएंगे। इसमें डाल देंगे हम कटा हुआ प्याज जो हमने अभी फाइनली चॉप किया था। इसे स्लो फ्लेम पर ही तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। जब प्याज हल्का सा पिंक हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन जो हमने चॉप की थी वो हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो ही रखनी है क्योंकि जो मसाला है स्लो फ्लेम पर ही अच्छा बनता है। अगर हाई फ्लेम करते हैं तो ये जल जाता है। इसमें डालेंगे एक चम्मच देगी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी। इसे हल्का सा भूनेंगे और जो हमने टमाटर ग्राइंड किए थे वो हम इसमें फटाफट से डाल देंगे। इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक, क्योंकि हमने rajma में पहले भी नमक डाला है। दो चम्मच धनिया पाउडर थोड़ी सी कस्तूरी मेथी इसे हाथ से हम क्रश करके डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मसाले को पकाएंगे। अब बारी आती है SECRET मसाले की। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के मीट मसाला। ये मसाला वैसे तो वेजिटेरियन ही होता है, लेकिन इसका नाम होता है मीट मसाला। ये हम एक चम्मच भर के इसमें डालेंगे तो इसका टेस्ट बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का हो जाएगा। और यकीन मानिए सिर्फ इस एक मसाले से इस rajma का टेस्ट नेक्स्ट लेवल का हो जाएगा। इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। देखिए सारा ऑयल अलग हो गया है इस मसाले में। अब हमने जो rajma बॉईल किए हुए थे वो हम इसमें डाल देंगे। पानी भी साथ में ही डाल देंगे। फ्लेम को हम अभी हाई कर देंगे ताकि इसमें अच्छे से बॉईल आ जाए। और जब इसमें बॉईल आ जाएगा हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएंगे, जब तक ये मसाला और rajma अच्छे से सब कुछ मिक्स नहीं हो जाता। ये देखिए इसकी ग्रेवी आप अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी रख सकते हैं। अगर आपको चावल के साथ सर्व करना है तो आप ग्रेवी ज़्यादा रख सकते हैं, फुलके के साथ सर्व करना है तो आप इसको कम ग्रेवी में भी बना सकते हैं। ये देखिए rajma हमारे बन के रेडी हैं। ऊपर से डालेंगे हम आधा चम्मच गरम मसाला और हरा धनिया डाल देंगे ऊपर से। ये देखिए rajma हमारे बिल्कुल बन के रेडी हैं। कितना प्यारा इसका कलर आया है और मेरी पूरी किचन इसकी खुशबू से एकदम महक रही है। Rajma हमारे सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। मैंने इसे हरे धनिए और बटर से गार्निश कर दिया है। अब हम rajmachawal की प्लेटिंग कर लेते हैं। अगर आपको भी rajmachawal बहुत पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, घंटे का बटन दबाना ना भूलें। ये देखिए मैंने चावल एक साइड पे रख लिए हैं और एक साइड पे मैं rajma रख दूंगी। वैसे कहा जाता है कि पहले खाना आंखों से खाया जाता है, फिर मुंह से खाया जाता है। ये देखिए प्लेटिंग कितनी सुंदर लग रही है। धनिए और प्याज से मैंने इसे गार्निश कर दिया है। हमारे rajmachawal सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। अगर आपके मुंह में भी पानी आ रहा है तो फटाफट वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, घंटे का बटन दबाना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।